Welcome to my channel Tips Theatre channel में आप सबका बहुत बहुत स्वागत है। दोस्तों, बालों को लंबा करना चाहते हैं, बालों को घना करना चाहते हैं और बालों के टूटने से बचना चाहते हैं दोस्तों, तो आज का वीडियो आपके बहुत ही काम आने वाला है। बिल्कुल प्राकृतिक तरीके से बालों को खूबसूरत कैसे बनाएं ताकि हमारे बालों का झड़ना, हेयर फॉल बिल्कुल ही रुक जाए, बालों की लंबाई भी बढ़े और बालों में अच्छा घनापन भी आए। तो आयुर्वेदिक तरीके से आज मैं आपके साथ ये वीडियो शेयर कर रही हूँ दोस्तों। एक ऐसा टॉनिक, एक ऐसा टोनर जो आपके बालों से जुड़ी हुई सारी समस्याओं को दूर करेगा। तो इस आयुर्वेदिक टोनर को बनाने के लिए, इस टॉनिक को बनाने के लिए गुड़हल के फूल लिए हैं, हिबिस्कस फ्लावर, जिसे कि चाइना रोज़ भी कहा जाता है और जगह-जगह ये लगा रहता है। हो सकता है आपके घर पर भी लगा हो, ज़्यादातर मंदिरों में, हमारे घर के आंगन में आसपास लगा रहता है, बहुत आसानी से मिल जाएगा। और गुड़हल के फूलों के बारे में, गुड़हल के हिबिस्कस पाउडर के बारे में आपने सुना होगा। आजकल तो मार्केट में इसके फूलों को सुखाकर पीसकर इसका पाउडर बनाया जाता है, जिसे हम कहते हैं हिबिस्कस पाउडर। किसी भी हेयर पैक में एक चम्मच हिबिस्कस पाउडर मिलाकर लगाने से उसका रिजल्ट और भी अच्छा आता है। तो आप चाहें तो बाजार से भी इसका पाउडर खरीद सकते हैं, ऑनलाइन भी अवेलेबल है हिबिस्कस पाउडर। परंतु दोस्तों, ताज़े फूलों की बात ही अलग होती है। गुड़हल के फूल में भरपूर मात्रा में पोषक तत्व होते हैं जो कि हमारे बालों के लिए बहुत आवश्यक है। मैंने बिल्कुल फ्रेश इसके फूल लिए हैं, इसके फूल, इसकी पत्तियां, दोनों का आयुर्वेद में बहुत ज़्यादा महत्व है। बहुत सी दवाई बनाने में भी गुड़हल के फूलों का, गुड़हल की पत्ती का प्रयोग किया जाता है। तो कम से कम सात से आठ मैं यहाँ पर फूल लेकर आई हूँ, मेरे घर पर ही लगा है। आपके यहाँ नहीं लगा है तो आप कहीं अड़ोस पड़ोस से ला सकते हैं और ज़्यादा मिले तो आप घर पर सुखाकर पाउडर बना लें, क्योंकि कई बार नहीं मिल पाता है हमें, तो आप पाउडर भी बना सकते हैं घर का बना हुआ, या फिर ताज़े मिले तो बात ही अलग है। तो ज़्यादातर मैं दोस्तों इसी तरह से तेल बनाती हूँ। इस तेल को बहुत ज़्यादा ना बनाएं क्योंकि बिल्कुल प्राकृतिक तरीके से बना रहे हैं, कोई प्रिजर्वेटिव, कोई केमिकल, किसी तरह का कोई भी इसमें खुशबू या कलर हम इसमें ऐड नहीं करेंगे। दोनों में से एक तेल लेना है, नारियल तेल ले लें या फिर ऑलिव ऑयल ले लें, दोनों ही हमारे बालों के लिए बेस्ट होता है दोस्तों। आप देख सकते हैं इस तेल को मैंने ज़्यादा नहीं लिया है, शीशी में जो बॉटल ली है केवल आधी बॉटल मैंने यहाँ पर ऑलिव ऑयल डाला है। आज मैं आपको ऑलिव ऑयल के साथ बनाना बता रही हूँ, आप नारियल तेल भी ले सकते हैं। दो फूलों की पत्तियों को, पंखुड़ियों को अलग कर लिया है, दो फूलों की पंखुड़ी डालेंगे, साथ ही हिबिस्कस का ये जो प्लांट है, ये जो डंडी टहनी लेकर आई हूँ, इसकी छोटी पत्तियां ले, बड़े बड़े साइज़ की पत्तियां आपको नहीं लेना है, छोटी ताज़ी पत्तियां, इनमें पोषक तत्वों की भी मात्रा ज़्यादा होती है और अच्छी रहती हैं।
तो दोस्तों, पहले मैंने क्या किया था, इन फूल को दो तीन घंटे पहले ही पौधे में से तोड़ लिया था, पंखे की हवा के नीचे रख दिया था ताकि इनमें मॉइस्चर ना रहे। यदि फूल हमारे गीले होंगे, पत्तियाँ गीली होंगी तो हमारा तेल जल्दी ख़राब हो जाएगा। पंखे की हवा में इनकी नमी उड़ गई है, इनमें बिल्कुल भी मॉइस्चर नहीं है। तो अब इस तेल में दो फूल और पत्तियों को डालकर रख दिया है। बस अब आप इसे कम से कम तीन से चार दिन धूप में रखें। इस तेल को ज़्यादा नहीं बनाना है। आप सोचेंगे हम एक महीने का बना लें, फिर आप परेशान होंगे। घर में यदि ज़्यादा मेंबर हैं, ज़्यादा लोग हैं तेल लगाने वाले, तो थोड़ा ज़्यादा भी बना सकते हैं। अकेले अपने लिए बना रहे हैं तो कम बनाएं ताकि पंद्रह बीस दिन में ख़त्म हो जाए। अब इस बॉटल को मैं तीन चार दिन धूप में रखूँगी, बीच बीच में हिलाते रहें दोस्तों, बहुत ही अच्छा रिजल्ट आएगा। क्योंकि जो गुड़हल का फूल होता है दोस्तों, इसमें इतने ज़्यादा पोषक तत्व होते हैं, विटामिन सी, कुछ ऐसे एमिनो एसिड होते हैं जो हमारे बालों की जड़ों को मजबूत करते हैं, बालों के झड़ने को रोकते हैं, गंजेपन की समस्या को दूर करता है हिबिस्कस फ्लावर। वैसे सफ़ेद और लाल ये दो फूलों का ज़्यादा महत्व है दोस्तों। हाइब्रिड सीड्स के जो फूल आते हैं, गुड़हल के गुलाबी ये वाले नाले, अपने को देसी गुड़हल ही चाहिए। और बाल लंबे होंगे, बालों में कालापन आएगा, सफ़ेद बालों की समस्या भी दूर होगी। इसके अलावा दोस्तों, एक तो मैंने गुड़हल का तेल बनाया, आप चाहें तो इसे पकाकर, गैस पर पकाकर भी बना सकते हैं। इसके अलावा अब जो मैं टॉनिक बता रही हूँ आपको गुड़हल की, ज़रूर प्रयोग करें दोस्तों। ये ना सोचें कि अरे इतनी सारी रेमेडी हम क्या प्रयोग करें। आपको जो चीज़ सूट करती है उस चीज़ को कंटिन्यू रखें, चेंज करके लेते रहें दोस्तों। हमेशा जीवन भर एक ही तेल, एक ही शैम्पू, एक ही हेयर टॉनिक नहीं लगाना चाहिए, चेंज करके लगाते रहें ताकि सरी, सारे तरह के पोषक तत्व, न्यूट्रिएंट्स आपके हेयर फॉलिकल को मिलते रहें, बालों की जड़ों को मिलते रहें। तो यहाँ पर मैंने चार फूलों की पंखुड़ी और हिबिस्कस की कुछ पत्तियाँ ली हैं। ये देखिए छोटी पत्तियाँ ली हैं, पर मैंने उन्हें हाथ से ऐसे तोड़ लिया है ताकि मुझे इसे मैश करने में आसानी हो। आप चाहें तो दो तीन घंटे पानी में भिगाकर छोड़ दें, आपको मैश करने में आसानी होगी। पानी में डूबी हुई इसकी पत्तियाँ, इसकी पंखुड़ियाँ सॉफ्ट हो जाएंगी। आपको सिर्फ हाथों से मसलना है, मिक्सी में डालकर इसे घुमाना नहीं दोस्तों। ये देखिए मैंने बहुत अच्छी तरह से, और इतनी सॉफ्ट होती है, इसे मसल लिया है। गुड़हल के फूलों की और पत्तियों के सारे पोषक तत्व इस पानी में आ गए हैं और ये हमारा मैजिकल हेयर टॉनिक बनकर तैयार है। एक जादुई हेयर टोनर है दोस्तों, जो कि बालों को बहुत अच्छी तरह से नरिश करेगा, बालों की जड़ों को मजबूत बनाएगा। जड़ मजबूत होंगी तो अपने आप ही हेयर फॉल रुक जाएगा। आप कभी मेहंदी लगाते हैं ना दोस्तों, तो मेहंदी को घोलने के लिए भी आप गुड़हल के इस पानी का, इस टॉनिक का इस्तेमाल करें। इसी टॉनिक से आप मेहंदी को घोलें ताकि मेहंदी लगाना भी हो जाएगा और बालों को इतनी देर पोषक तत्व भी मिल जाएंगे। इस टॉनिक को मैंने थोड़ा ज़्यादा बनाया है, आप चाहें तो बीच बीच में सप्ताह में दो बार तीन बार जरूर लगाएं। जब भी आप लोग हेयर वॉश करते हैं उसके दो घंटे पहले लगा लें। आपके पास जितना टाइम है आधे घंटे पहले भी आप लगा सकते हैं। लगाने के बाद, इस टॉनिक को लगाने के बाद मसाज जरूर करें।
मसाज करने से ब्लड सर्कुलेशन हमारा अच्छा होता है, इम्प्रूव होता है, हेयर ग्रोथ फास्ट होती है। छान लिया, आप देख सकते हैं चार फूल लिए थे, अच्छी तरह से मैश हो चुके हैं। और ये जो टॉनिक है ना दोस्तों, यकीन मानिए बिल्कुल प्राकृतिक तरीके से आज मैंने आपको ये टॉनिक बनाना बताया है। बालों की केयर ज़रूर करें दोस्तों, आप केयर करके देखें, आपको खुद को अंतर महसूस होगा कि अरे वाह, हमारे बाल कितने अच्छे हो गए। प्री मैच्योर ग्रे हेयर की समस्या से आपको छुटकारा मिलेगा। दोस्तों बहुत से लोग तो गुड़हल के फूल को खाते हैं कई बीमारियों में। दोस्तों गुड़हल के फूलों का गुलकंद बनता है, ये मैंने आपको सिर्फ इन्फॉर्मेशन दी है। आंखों की रोशनी को तेज करता है, शारीरिक दुर्बलता को दूर करता है गुड़हल। केवल एक गुड़हल की कुछ लाल पत्तियों को, दो एक गुड़हल के फूलों की पत्तियों को खाने से आंखों की रोशनी बढ़ती है दोस्तों। किडनी स्टोन की प्रॉब्लम दूर होती है, ऐसा कहा जाता है, परंतु आज मैंने आपको बालों के लिए बताया है। कुछ फूलों और पत्तियों को मैंने सुखा दिया क्योंकि आज मैंने बहुत सारे फूल तोड़े थे ताकि मैं इसका पाउडर बनाकर स्टोर कर लूँ, क्योंकि कई बार हर मौसम में हमें फूल नहीं मिल पाते हैं, तो घर पर ही पाउडर बनाकर स्टोर कर सकते हैं। तो ये देखिए, ये जो स्लैमरी सा वाटर बना है, स्लैमरी सा हेयर टॉनिक बना है, ये आपके बालों से जुड़ी हुई सारी परेशानी को दूर करेगा, हेयर फॉल बिल्कुल ही रोक देगा और सफ़ेद बालों की समस्या हल होगी। तो आप देख सकते हैं मेरी बेटी के बाल बहुत खूबसूरत है, बहुत ध्यान रखती है। हम जो भी रेमेडी आपको शेयर करते हैं दोस्तों, उसे बालों पर अप्लाई करके ही दिखाते हैं। इन चीज़ों का कभी भी कोई साइड इफ़ेक्ट नहीं है। होम रेमेडी 100% वर्क करती हैं। वर्क करने में हो सकता है थोड़ा टाइम लग जाए, परंतु इनका कभी भी कोई साइड इफ़ेक्ट नहीं होता है। बढ़िया अच्छा स्कैल्प पर लगाएं खूब अच्छी तरह से, फिर मसाज करें दोस्तों। उसके बाद आप चाहें तो आधे एक घंटे के बाद हेयर वॉश कर सकते हैं, शैम्पू भी लगा सकते हैं या सादे पानी से धोएं तो और अच्छा रहेगा दोस्तों, और भी फायदा मिलेगा। गुड़हल में ऐसे तत्व पाए जाते हैं दोस्तों जो बालों की जड़ों को स्ट्रांग बनाते हैं, हमारे स्कैल्प के ब्लड सर्कुलेशन को इम्प्रूव करते हैं, न्यू हेयर ग्रोथ होती है, हमारे स्कैल्प को हेल्दी रखते हैं, डेंड्रफ की समस्या, ईचिंग की समस्या को दूर करते हैं, बालों में बहुत अच्छी चमक आती है, बालों का रूखापन दूर होता है और बाल हमारे सिल्की, शाइनी और मजबूत होते हैं। जो बचे उसे बालों की लंबाई पर भी आप ज़रूर लगाएं दोस्तों, बेस्ट रिजल्ट के लिए। तो ये एक ऐसी इकलौती चीज़ है जो गंजे सिर पर भी बाल उगा सकती है। वीडियो अच्छा लगे तो वीडियो को लाइक करें।